Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है find the ratio of 72 to 36। सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, फाइंड। क्या फाइंड करना है, रेशियो फाइंड करना है। किसके बीच में, 72 टू 36। मैं एक बार आंसर में लिखता हूँ, 72 टू 36 के बीच में अपन को रेशियो फाइंड करना है। अब दोनों सेम है, सेम यूनिट्स के अंदर है, आ, कोई भी डिफरेंट नहीं है, तो अपन इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं रेशियो। देयरफॉर हम लिखेंगे रेशियो इज इक्वल्स टू, जो कि 72 पहले दे रखा है ये न्यूमरेटर में आ जाएगा और 36 बाद में दे रखा है तो ये डिनोमिनेटर में आ जाएगा। ठीक है, इसको अब हम फर्दर डिवाइड करेंगे। फर्स्ट हम डिवाइड बाय 2 करेंगे, दोनों नंबर डिविजिबल बाय 2 है, तो ये बेसिकली हो जाएगा टू थर्टी सिक्स ज़ा सेवेंटी टू एंड टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स। ठीक है, तो क्या मिला, 36 डिवाइड बाय 18 मिला है अपन को। ठीक है, अभी अपन वापस फर्दर डिवाइड बाय 2 करेंगे तो बेसिकली हो जाएगा टू नाइन ज़ा एटीन एंड टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स। तो क्या हो गया, एटीन डिवाइड बाय नाइन हो गया। इसको आगे हम फर्दर डिवाइड करेंगे, ये क्या हो जाएगा, ये, ये बेसिकली हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। तो क्या मिला, सिक्स बाई थ्री मिला है अपन को। तो अभी अपन बेसिकली क्या करेंगे, क्या ये फर्दर डिविजिबल होगा, होगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स। तो अपन को क्या मिला है, टू बाई वन मिला है। तो क्या ये आगे फर्दर डिविजिबल है, नहीं, ये आगे फर्दर डिविजिबल नहीं है। तो अपना आंसर क्या होगा, बेसिकली ये हो जाएगा ratio is equals to two is to one. ठीक है, so this is your answer.